Hi guys, welcome back. I am doctor Manish from be your own doctor. दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं peptic ulcer disease को लेकर के। सबसे पहले जानते हैं कि peptic ulcer disease basically होती क्या है। देखिए, जब भी कोई व्यक्ति खाना खाता है तो खाना खाने का जो पाइप होता है वो ये पाइप है बेसिकली। इस पाइप के द्वारा जो होता है खाना आकर के हमारे stomach के अंदर रुकता है। ये पूरी की पूरी जो रचना है इसको stomach बोलते हैं, ठीक है। तो खाना आकर के यहाँ पर रुकता है और फिर इससे आगे का जो पार्ट होता है, यहाँ से यहाँ तक, ये जो पीछे वाला पार्ट है सारा का सारा, ये जो duodenum है, ठीक है, यहाँ से यहाँ से स्टार्ट होता है ये और duodenum है साहब। जब हमारा जो stomach होता है जहाँ पर जाकर के खाना रुकता है, उसके अंदर की जो ये सॉफ्ट स्किन होती है म्यूकोजा, जब इसमें किसी कारण से जो है कोई अल्सर घाव बन जाए, ठीक है। अब ये घाव जो है दो स्थितियों में बनता है। एक कारण तो ये होता है कि बचाव करने वाला जो सिस्टम होता है वो इम्पेयर हो जाता है, मतलब वो अच्छे से काम नहीं कर पाता, या फिर कुछ और कारण जो कि अल्सर पैदा कर सकते हैं, जैसे कि बहुत ज़्यादा हाइपर एसिडिटी, बहुत ज़्यादा तेजाब बनना, ठीक है। जब इस तरह की जो अवस्थाएँ होती हैं उस स्थिति में यहाँ पर अल्सर बनने की संभावना रहती है। अब ये अल्सर दो प्रकार के होते हैं। एक, जब ये जो खाना खा खाना जहाँ पर रुकता है stomach है ना, जब इसके अंदर अल्सर होते हैं तो उस स्थिति को gastric ulcer बोलते हैं, ठीक है। तो जब duodenum में अल्सर होता है तो उसको duodenal ulcer, ulcer बोला जाता है। कि ये जो है किसी भी एज ग्रुप में हो सकता है, एज ग्रुप से इसका कोई कनेक्शन नहीं है, बच्चों में भी हो सकता है, बड़ों में भी हो सकता है। Duodenal ulcer जो होता है वो ज़्यादा कॉमन होता है और duodenal ulcer जो होते हैं वो 30 से 55 साल के लोगों के को होते हैं। यानी कि किसी की एज जो है वो 30 से 55 साल के बीच में है तो उसको ज़्यादा चांसेस हैं कि उसको duodenal ulcer हो, ठीक है जी। इसके साथ साथ जो होता है, अगर 55 से 70 साल के लोगों को हो रहा है तो ज़्यादा संभावना है कि उनको gastric ulcer हो, ठीक है जी। Gastric मैंने आपको समझा दिया किस पोर्शन में होता है। लेकिन जो gastric ulcer होते हैं, अब gastric ulcer कौन से होते हैं, जो जहाँ पर जाकर के हमारा खाना रुकता है वहाँ पर जो अल्सर होते हैं वो अभी भी बहुत ज़्यादा होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि wide spread use of NSAIDs and low dose aspirin, ये दो बहुत बड़े बड़े कारण बता दिए हैं इन्होंने। आप इसको नोट कर लीजिएगा और ध्यान रखिएगा हमेशा के लिए कि नासिड्स जो होते हैं वो दर्द निवारक जो दवाइयाँ होती हैं, जैसे बहुत सारे लोग घुटनों की दर्द की दवाइयाँ खाते रहते हैं या किसी को पेट में दर्द रहता है तो बार बार दवाइयाँ खाता रहता है। बहुत सारे लोग जो होते हैं खुद से स्टोर से ख़रीद करके दवाइयाँ खाते रहते हैं। नासिड्स ग्रुप की मोस्टली वो दवाइयाँ होती हैं, सस्ती होती हैं और अच्छा दर्द में आराम करती हैं, तो लोग उनको खाते रहते हैं। तो वो जो है वो gastric ulcer बहुत ज़्यादा करती हैं, ठीक है जी। साथ साथ लो डोज aspirin, अब ये लो डोज aspirin क्या होती है भाई? aspirin की दवाई देखिए, वैसे किसी को भी बिना डॉक्टर की सलाह के प्रयोग नहीं करनी चाहिए और बहुत सारे लोग aspirin का सेवन करते हैं। कौन करते हैं? जो जिनको हार्ट अटैक होता है, ठीक है। हार्ट अटैक के बाद में वो लोग aspirin का सेवन करते हैं, डॉक्टर उनको रिकमेंड करते हैं। इसके साथ साथ जो है कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको ब्रेन में स्ट्रोक हो जाता है, वो लोग भी aspirin का सेवन करते हैं। ये जो दो दवाइयाँ होती हैं इनको काफ़ी ज़्यादा लोग जो है सेवन करते हैं, तो इनके साथ में अल्सर बनने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा होती हैं। अब दोस्तों सीधे चलते हैं कि इसकी क्लिनिकल फाइंडिंग्स यानी कि सिम्टम और साइंस क्या होते हैं, क्या-क्या लक्षण पेशेंट को महसूस होंगे जिससे उसको पता चल सकता है या उसको अंदाज़ा हो सकता है कि भाई शायद मुझे ये अल्सर हो जाए। तो सब सबसे पहला लक्षण बताया गया है एपिगैस्ट्रिक पेन, ठीक है।
किसी डॉक्टर के नज़रिए से अगर देखें तो एब्डोमन को जो है इस तरीके से डिवाइड किया जाता है और ये जो पोर्शन होता है ये एपिगैस्ट्रिक रीजन में आता है, ठीक है। ये यहाँ से यहाँ तक का जो पोर्शन है, यहाँ से यहाँ तक का जो पोर्शन है ये एपिगैस्ट्रिक रीजन में आता है, ठीक है। तो एपिगैस्ट्रिक रीजन में दर्द होगा, यानी कि उस व्यक्ति को इस जगह पे दर्द हो सकता है, यहाँ पर भी वो थोड़ा बहुत दर्द बता सकता है, इधर भी, ठीक है। तो ये जगह होगी जहाँ पर उसको एपिगैस्ट्रिक रीजन में पेन होगा। अच्छा जी, तो पहला लक्षण आ गया एपिगैस्ट्रिक रीजन में पेन, यानी कि दर्द होगा। इसके साथ साथ डिस्पेप्सिया, डिस्पेप्सिया काफ़ी बड़ा शब्द है। देखिए, जब पेट में एपिगैस्ट्रिक रीजन में ऐसा व्यक्ति को भारीपन से महसूस हो, भारीपन से महसूस हो, या फिर उसको दर्द हो, या फिर उसको बहुत ज़्यादा जलन हो वहाँ पर, या फिर उसको उल्टी जैसा मन हो, या उसको फिर वहाँ पर दर्द हो, ठीक है, या फिर पेट के अंदर अफारा सा महसूस हो, या फिर उसको पेट फूला फूला महसूस हो, ये बहुत सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं, वो सब डिस्पेप्सिया में काउंट हो जाती हैं, ठीक है जी। तो डिस्पेप्सिया हो उस व्यक्ति को, यानी कि पेट में अनकंफर्टेबल फीलिंग हो, ये जो है ये peptic ulcer disease के में ये ज़रूर मिलते हैं और ये 80 से 90% लोगों में मिलते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि भाई अगर किसी को जो है डिस्पेप्सिया हो तो 100 के 100% उस व्यक्ति को अल्सर मिलेगा, नहीं। 25% ऐसे लोग होते हैं जिनको डिस्पेप्सिया हो, यानी कि वो तो एंडोस्कोपी में बहुत सारे लोगों की डिजीज़ का पता चल पाता है। तो एंडोस्कोपी जो है एक बहुत बड़ा, बहुत अच्छी जांच है इस चीज़ की। जिन लोगों को ज़्यादा इस तरह की समस्या रहती है उनमें डॉक्टर जो है एंडोस्कोपी की ज़रूर सलाह देते हैं। और ये कहते हैं कि कई बार क्या होता है कि ट्वेंटी परसेंट, बीस परसेंट ऐसे लोग होते हैं जिनमें अल्सर की कॉम्प्लिकेशन आ जाती है सीधी। क्या कॉम्प्लिकेशन क्या होता है, ब्लीडिंग हो जाती है, ठीक है, मतलब खून आने लग जाता है, उल्टी में आने लग जाता है, या फिर लैट्रिन जो है उन लोगों को काले रंग की आती रहती है। दर्द, दर्द के बारे में इन्होंने बताया कि दर्द जो होता है खास विशेषता होती है कि वो एपिगैस्ट्रिक जो रीजन मैंने अभी आपको जो जगह दिखाई थी वहीं पर सीमित रहता है, वो ऐसा नहीं कि पेट में नीचे की तरफ चला गया है या पेट में, पेट में साइड की ओर होता है, ठीक है, तो वो उसी जगह पर मोस्टली रहता है, ठीक है जी। इसके साथ साथ दर्द जो होता है वो बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं होता, मध्यम प्रकार का होता है, दुखन दुखन सी पेशेंट को रहती है और हंगर, हंगर लाइक, मतलब उसको ऐसा जैसे बहुत ज़्यादा तेज़ भूख लगती है ना, इस तरह का जो है उसको महसूस होता रहता है उस जगह पर। और 50% ऐसे लोग होते हैं जिन लोगों को ये समस्या है, उनमें से 50% ऐसे होंगे कि जिसको खाना खाने से या फिर एंटासिड जो दवाइयाँ सिरप वगैरह पी लेते हैं उनसे इनको बहुत आराम मिलता है, ठीक है। जैसे ही सिरप पियेंगे उनको बहुत ज़्यादा अच्छे से आराम मिल जाएगा और वो कितने 2 से 4 घंटे आराम रहेगा बस केवल, फिर से दोबारा से वही सेम दिक्कत होने लग जाएगी। जिन लोगों को इस तरह की दिक्कत रहती है और कभी अचानक से बहुत ज़्यादा परेशानी उनकी बढ़ जाए, थोड़ी बहुत नहीं बता रहा हूँ मैं, बहुत ज़्यादा, तो फिर उस स्थिति में अल्सर कभी-कभी पेनिट्रेट हो जाते हैं या परफोरेशन हो जाती है, उनमें छेद हो जाता है, आंतों में छेद हो जाता है, ठीक है जी। तो ये एक बहुत गंभीर समस्या होती है, इसमें तो फिर सर्जरी की ही ज़रूरत पड़ती है, ठीक है जी। ये कॉम्प्लिकेशन होते हैं ब्लीडिंग या फिर इस तरह की परफोरेशन वगैरह।
बहुत सारे लोगों को नोजिया, नोजिया मतलब होता है उल्टी जैसा हर टाइम मन करते रहना, या फिर एनोरिक्सिया मतलब भूख नहीं लगती उन लोगों को, ऐसा भी बहुत सारे लोगों में मिल जाता है और ये gastric ulce की स्थिति में उनको मिलता है। किसी व्यक्ति को अचानक से जब बार बार उल्टियाँ आ रही हैं या किसी व्यक्ति को जो है वजन बहुत ज़्यादा तेज़ी से कम होता जा रहा है, तो उस स्थिति में कुछ बड़े कारण हो सकते हैं। और देखिए बड़े कारण क्या-क्या हो सकते हैं, gastric मैलिग्नेंसी, कई बार जो है कैंसर वगैरह की शिकायत हो जाती है, तब उस स्थिति में बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट मतलब अच्छा खासा वेट लॉस होता है, ठीक है। मान लीजिए कोई 80 किलो का व्यक्ति है, अचानक से 60 किलो वजन हो गया उसका कुछ ही दिनों में, तो ऐसी स्थितियों में इस तरह की चीज़ों की संभावनाएँ भी हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब दोस्तों जल्दी जल्दी बात कर लेते हैं कि इसमें लेबोरेटरी फाइंडिंग्स क्या-क्या टेस्ट करवाने चाहिए। तो लेबोरेटरी जो टेस्ट होते हैं उसमें सीबीसी वगैरह के टेस्ट करवा के देख सकते हैं। और इन्होंने कहा है कि लैब में कभी भी लैब के जो टेस्ट होते हैं मतलब सीबीसी, केएफटी, एलएफटी वगैरह, उनमें कभी कुछ नहीं आता है, ठीक है। कब तक नहीं आता है? जब तक कि कोई कॉम्प्लिकेशन ना खड़ी हो जाए, यानी कि किसी व्यक्ति को यदि ब्लीडिंग होने लग गई है, है ना, अल्सर है और उसकी कॉम्प्लिकेशन के रूप में उसको ब्लीडिंग हो रही है या उसको लेटरिन जो है बहुत दिनों से काली आ रही है, तो उसकी सीबीसी में एचबी कम मिलेगा, है ना, ब्लड वगैरह का लॉस मिलेगा उसमें। अच्छा अच्छा दोस्तों एक स्थिति बताई गई है ल्यूकोसाइटोसिस, ठीक है। ल्यूकोसाइटोसिस जो होती है, जो टीएलसी काउंट होते हैं, ठीक है जी, जब वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में बढ़ जाते हैं, उनके बढ़ने को ल्यूकोसाइटोसिस की स्थिति बोला जाता है। ये कब होता है? जब परफोरेशन यानी कि कोई छेद हो जाए, उस स्थिति में टीएलसी बढ़े हुए मिलते हैं, ठीक है जी। एचबी वगैरह मिलेगा कब? एचबी वगैरह कम मिलेगा तब जब ब्लीडिंग हो जाए कॉम्प्लिकेशन के रूप में, ठीक है। इसके साथ साथ इन्होंने कहा एलिवेटेड सीरम अमाइलेज। अगर आप मेरी वीडियो बार बार देखते हैं, मेरी ज़्यादातर वीडियो को आप फॉलो करते हैं, तो आपको मैं कई बार बता चुका हूँ कि एलिवेटेड जो सीरम अमाइलेज होता है वो पैनक्रियाटाइटिस में होता है। तो इन्होंने कहा कि कभी कभी जो है परफोरेशन हो जाती है और पैनक्रियाटाइटिस तक उसका असर पहुंच जाता है, तो जो है अमाइलेज भी बढ़ा हुआ मिल सकता है। अब इसकी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट जांच इसमें होती है एंडोस्कोपी, ठीक है। तो इसमें जो है प्रोसीजर ऑफ चॉइस होता है, मतलब इसकी जो डायग्नोज बनाना है तो उसमें सबसे यूजफुल जो होता है वो एंडोस्कोपी ही होती है। और एंडोस्पी एंडोस्कोपी ही आ, मतलब डिफ्रेंशिएट कर पाती है या विभेद कर पाती है या बता पाती है कि भाई ये duodenal ulcer है या gastric ulce है। इन्होंने कहा कि duodenal जो अल्सर होते हैं उनमें वो मैलिग्नेंट नहीं होते हैं यूजुअली, तो उनमें मैलिग्नेंट मतलब होता है कि कैंसर कैंसर टाइप के नहीं होते हैं, तो उसमें जो है बायोप्सी की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। और कह रहे हैं कि तीन से पाँच परसेंट ही ऐसे gastric ulce होते हैं, मतलब यदि सौ लोगों को gastric ulce हुआ तो उनमें से तीन से पाँच लोग ऐसे होंगे जिनमें जो है मैलिग्नेंट कैंसर वाली स्थिति मिल सकती है। तो बायोप्सी की सलाह देते हैं कि बायोप्सी क्या होता है, एक छोटा सा पीस वहाँ से डॉक्टर जो होता है जब एंडोस्कोपी करते हैं तो एक छोटा सा पीस उसकी स्किन का लेकर के लेबोरेटरी में भेज देते हैं टेस्ट के लिए। तो उसमें वो देखते हैं कि भाई इसमें कोई कैंसर वगैरह की सेल तो नहीं मिल रही है, है ना। तो बायोप्सी जो है एक छोटा सा पीस लेकर के जाँच के लिए भेजना, वो स्थिति होती है। है कि इमे, इमेजिंग इमेजिंग मतलब होता है कि भाई एक्सरे या फिर कोई अल्ट्रासाउंड वगैरह या फिर कोई सीटी स्कैन वगैरह, ठीक है। तो इन्होंने कहा कि बेरियम, पहले बेरियम स्वेलो टेस्ट होता था, बेरियम को जो है निगलवाया जाता था और फिर वो जा कर के उसका एक्सरे वगैरह लिया जाता था। उसको उन्होंने कहा है कि अब नो नो लॉन्गर रिकमेंडेड, अब जो है इसकी सलाह नहीं दी जाती है।
क्यों नहीं दी जाती है? क्योंकि भाई ये जो है अल्सर की डिटेक्शन में ज़्यादा सेंसिटिव नहीं है, इससे ज़्यादा अच्छे से नहीं पता चलता है कि अल्सर है कि नहीं। और दूसरा साथ साथ भाई वो कैंसर टाइप का अल्सर है या नॉर्मल अल्सर है, इस तरह का भी डिफ्रेंशिएट ये नहीं कर पाता। मतलब यदि किसी पेशेंट में लग रहा है कि कहीं आंतों में छेद तो नहीं हो गया है, है ना, टीएलसी वगैरह बहुत ज़्यादा बढ़ के आ रही है, दर्द बहुत ज़्यादा है पेशेंट को, उल्टियाँ कर रहा है बार बार, ये परफोरेशन के सिम्टम होते हैं। पेनिट्रेशन के भी सेम ही होंगे। ऑब्स्ट्रक्शन में क्या होगा, उल्टी आने लग जाएगी, स्टूल पास नहीं करेगा, कॉन्स्टिपेशन हो जाएगा पेशेंट को। तो जब इस तरह की स्थितियाँ मिलेगी तो सीटी स्कैन करा सकते हैं जी। उन्होंने कहा है कि एच पाइलोरी की टेस्टिंग, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है और ज़्यादातर लोग जो एंडोस्कोपी करने वाले जो गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट होते हैं वो इसको परफॉर्म करते हैं, इसको करते हैं। तो इन्होंने कहा कि जब एंडोस्कोपी की जाती है तो वहाँ से एंडोस्कोपी में gastric म्यूकोजल, म्यूकोजल मैंने आपको बता दिया कि एक छोटा सा वहाँ से स्किन का जो है सॉफ्ट सी जो स्किन होती है उसका एक छोटा सा पीस ले लेते हैं। तो इन्होंने कहा कि दो प्रकार के टेस्ट डॉक्टर को करने चाहिए, एक तो रैपिड यूरिएज टेस्ट, ठीक है, किट होती है, एच पाइलोरी किट होती है डॉक्टर के पास वहीं अवेलेबल, उससे तुरंत कर लेते हैं। दूसरा हिस्टोलॉजिकल एग्जामिनेशन, मतलब भाई कोई कैंसर वगैरह की स्थिति तो नहीं लग रही डॉक्टर को, तो उसके लिए टेस्ट जो है वो बड़ी लेबोरेटरीज में भेजा जाता है। जो है इन्होंने बताया कि जैसे ही ये urease test H pylori kit यदि पॉजिटिव आ जाती है तो फिर हिस्टोलॉजी मतलब कि कोई कैंसर वगैरह का करवाने का कोई फ़ायदा नहीं होता है, फिर उसको कई बार डॉक्टर कैंसिल कर देते हैं। नॉन इन्वेसिव क्या होती है, जिसमें दूरबीन से जो है या एंडोस्कोपी से जो है पेट के अंदर जाके नहीं देखा जाता, उस स्थिति में जो है फीकल एंटीजन एस एक टेस्ट होता है एच पाइलोरी के लिए, ठीक है, या फिर यूरिया ब्रीदिंग टेस्ट, ये दो टेस्ट बताए हैं इन्होंने एच पाइलोरी के लिए, याद रखना आप लोग, ठीक है। ये टेस्ट भी कर सकते हैं किन में, जिन लोगों को बार बार जो है peptic ulcer disease की शिकायतें होती रहती हैं और एच पाइलोरी जिन लोगों का पहले पॉजिटिव आया था, तो कई बार ये देखने के लिए कि अब नेगेटिव हो गया या क्या है। इसके साथ साथ इन्होंने कहा proton pump inhibitor, भाई पीपीआई, पीपीआई मतलब जैसे कि पेंटाप्रोजोल, ओमिप्राजोल वगैरह जो आप एसिडिटी के कैप्सूल खाते रहते हो वो, है ना, मे कोज, ये क्या कर सकते हैं भाई, जब इनका आप सेवन कर रहे हो तो इनसे कभी-कभी फॉल्स नेगेटिव आ जाती है रिपोर्ट, यानी कि एच पाइलोरी तो प्रेजेंट है, ठीक है, नेगेटिव यूरिया ब्रीथ टेस्ट जो मैंने आपको बताया था ना भी एच पाइलोरी के लिए जो टेस्ट बताया था, तो वो टेस्ट कभी-कभी नेगेटिव आ जाता है जो लोग regular PPI proton pump inhibitor pantoprazole, omeprazole, esomeprazole वगैरह का सेवन करते रहते हैं तो ठीक है। दोस्तों इसी टॉपिक के ऊपर जो है एक वीडियो और बनाएंगे, उसमें इसमें जो टॉपिक छूट गए हैं जैसे कि यानी कि इसका ट्रीटमेंट अभी रहता है और इसका डिफरेंशियल डायग्नोसिस वगैरह peptic ulcer disease का, तो इसका पार्ट टू में हम जो है इसके ट्रीटमेंट को डिस्कस करेंगे कि डॉक्टर इसमें क्या ट्रीटमेंट चलाते हैं। और बहुत सारे लोग जो इस तरह की शिकायतों से पीड़ित हैं तो यदि वो इस तरह का ट्रीटमेंट ले भी चुके हैं तो उन लोगों को भी उससे काफ़ी क्लियरिटी मिलेगी कि भाई उनके ट्रीटमेंट में अभी क्या कमी है। आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिख करके बता दीजिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।